अगनिपत योजना जितनी गुप तरीके से बनाई गई उतने ही उजागर तौर पर इसका विरोध शुरू हो गया कहा गया कि इसे बनाने में लगभग दो वर्ष का समय लगा शायद सरकार के मंत्रियों तक को इसका आभास नहीं था लेकिन अब तारीफों के पुल बांधे जा रहे है सभी इस स्कीम को समझाने में व्यस्थ हो गए है स्कीम के प्लस और माइनस की बात एक्सपर जाने समझने की बात है कि जब से ये सरकार आई है नौक्रियां कम ही हुई है दिखाने के लिए टेक्निकल इंट्रेंस परिक्षाय ली गई लेकिन कही न कही से पेपल लीक करा इसे वाधित किया गया कोरोना के बाद स्थिती और गंभीर हो गई बोद्रिश्य आज भी आँखों के सामने तैर रहे है लाखों की तादात में मिलों में काम करने वाले मजदूरों को जिस बेरहमी से मरने को छोड़ा गया वो दर्द कभी न कभी तो जलकना था बोद्रिश्य आज भी आँखों के सामने तैर रहे है कोरोना काल में सबसे ज्यादा नुकसान स्टुडिंस का हुआ नाम मात्र की आनलाइन पढ़ाई कराई गई परिक्षाइन नाम मात्र को हुई सभी को ऐसे ही पास करने की मजबूरी थी प्राइवेटाइजेशन के कारण सरकारी नौकरियों का जाना हुआ और विद्यार्थियों में टेक्निकल एडुकेशन की तरफ रुजान कम होना शुरू हुआ यहां तक की इंस्टिटूशन्स में सीटे खाली रहने लगी हजारों इंजिनियरिंग काले जब धरम शालाओं में परिवर्तित होने की कगार पर है नवयुबकों का भविष्य के प्रती उत्साह कम हुआ निराशा धीरे धीरे अपने चरम की ओर बढ़ रही थी शात्र भी भी आस लगाये थे कि शायद मोदी सरकार कुछ करेगी इसी आस में नवयुबक मोदी सरकार को समर्थन दे रहे थे अचानक बिना किसी वारता के नवयुबकों के लिए अगनिपत मार्ग चुन लेना एक सोची समझी साजिश थी जो गम खाए निराश नवयुबकों के गुस्से का कारण बन गया ये एक दिन होना ही था सत्तर फीसदी आम लोगों को लात्मार अमीरों की जोली भर देना भारत के लिए अभिशाप से धहोगा आम आदमी के लिए रोजगार, नौकरी एवं उनकी आमदनी में एक निश्चित बढ़ोतरी अगर नहीं होती है तो ये एक सामुहिक आंदोलन का रूप ले लेगा इसी कौनवयुबक क्रांती भी कहते है सरकार एक एजेंडे के लिए कार्य कर रही है सरकार को भारत के लिए कार्य करना होगा अन्यथा इस करांतीकारी आंदोलन को रोकने की ताकत किसी में नहीं होगी ज्यात होना चाहिए कि ऐसी परिस्थितियों में आंदोलन स्वत सामने खड़े हो जाते है अभी भी समय है सरकार रोजगार बन आकरियों वा आम आदमी की आई बढ़ाने पर ध्यान दे